Welcome back guys, आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आप किस तरह से फ़ोटो को clean कर सकते हैं। अगर आपका कोई Blur photo है तो आप उसको clean कर सकते हैं बहुत ही इजीली। तो गाइस होता क्या है, जब भी हम कोई फ़ोटो कैप्चर करते हैं तो वहां पर अगर कैमरा फास्ट मूव हो जाता है या फिर डिसबैलेंस हो जाता है तो वो फ़ोटो है वो ब्लर हो जाता है और वो फ़ोटो ख़राब हो जाता है, जिससे उसको clean नहीं किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर मैं जो मेथड बता रहा हूँ उससे उसका अगर आप यूज़ करते हैं तो उसको अच्छे से clean कर सकते हैं। जब भी हम कोई डॉक्यूमेंट का फ़ोटो लेते हैं तो वहाँ पर ऐसा मोस्टली होता है, अगर हम कैमरा को हिला देते हैं या फिर वहाँ पर उसको डिसबैलेंस कर देते हैं तो उसका फ़ॉन्ट ख़राब हो जाता है और वो रीडेबल नहीं होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट होता है हमारा। तो आज इस वीडियो में जो मेथड बता रहा हूँ उसको आप यूज़ कीजिए और स्टेप बाय स्टेप मैं इसमें बताऊँगा, तो आप वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहिए। पर मैं एक एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ, इसको आपको कैसे डाउनलोड करना है ये मैं आगे वीडियो में बता दूंगा, तो आप स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस अगर हमें कोई भी फ़ोटो यहाँ पर clean करना है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर एनहेंस पर क्लिक करना है। ये आप देख पा रहे होंगे एनहेंस, तो यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और जिस भी फ़ोटो को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं यहाँ से उसको कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक फ़ोटो है जिसको मैं clean करना चाहता हूँ, तो ये एक फ़ोटो है, तो मैं इसको अगर clean करना चाहता हूँ, एग्जाम्पल के लिए गाइस ये एक फ़ोटो मैंने लिया हुआ है और इसको मैं clean करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे चेक मार्क है रेड बटन में, तो हम इसको क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर क्रिएटिंग टास्क का ऑप्शन आ जाएगा। ये जो हमारा टास्क है वो क्रिएट हो रहा है। यहाँ पर हम कुछ वेट करेंगे और ये ऐड यहाँ पर आ जाएगा। गाइस मैंने फाइनली पूरा ऐड यहाँ पर वॉच कर लिया है और आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आ चुका है। आपने देखा होगा गाइस, तो यहाँ पर जो Blur photo है बिफोर और आफ्टर, आप गाइस अगर आप देखेंगे तो ये फ़ोटो कुछ ऐसा था पहले, लेकिन अब कुछ ऐसा हो चुका है। यहाँ तक आप देख सकते हैं इसने इसको clean कर दिया है। तो ये गाइस बहुत ही एक अच्छी एप्लीकेशन है, ये आप देख सकते हैं। अगर हम इसको फुल clean करेंगे तो ये आप इस तरह से इसको कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अमेजिंग एप्लीकेशन है गाइस। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर दीजिए इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए। This is Waseem and you are watching Waseemopedia YouTube channel. Guys अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए, और एक वीडियो को लाइक तो बनता है। तो गाइस इस तरह से आप इसको साफ़ कर सकते हैं, clean कर सकते हैं बहुत अच्छे से। और यहाँ पर गाइस मैंने ये फ़ोटो लिया है कोई, और आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी clean कर सकते हैं। अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट ऐसा है जो ब्लर है या फिर उसका फ़ॉन्ट ख़राब है तो आप उसको काफ़ी हद तक यहाँ पर उसको ठीक कर सकते हैं। और हमें इसको सेव करना है अगर, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो है वो सेव हो जाएगा कुछ इस तरह से। सेविंग आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर एक ऐड और आ जाता है तो हम इसको क्लोज़ कर देंगे नीचे से। आप देखेंगे तो यहाँ पर ये फ़ोटो सेव हो चुका है। ये बहुत ही अच्छे से इसने clean कर दिया है। अब बात करते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना है। तो मैं यहाँ पर बैक चला जाता हूँ। यहाँ पर प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर हमें सर्च करना है कुछ इस तरह से। आप देखेंगे तो remini कुछ इस तरह से इसका नाम है और हम इसको यहाँ पर सर्च कर देंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो फर्स्ट में जो एप्लीकेशन आ जाती है यहाँ पर AI photo enhancer. Guys ये जो remini है वो AI photo enhancer है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू ये काम करता है। तो यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर लेना, ठीक है, तभी ये वर्क करने लग जाएगा। तो मैंने ये इंस्टॉल किया हुआ है तो इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है guys. So thanks for watching this video. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।